डियर स्टूडेंट्स, आज हम नॉन एक्वस solvents चैप्टर का सेकंड लेक्चर डिलीवर करेंगे, जिसके अंतर्गत हम solvents की जनरल प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी करेंगे। इन प्रॉपर्टीज़ को हम दो ग्रुप में डिवाइड करके अध्ययन करेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़। solvents की प्रॉपर्टीज़ का अध्ययन करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि solvents में उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनका डिफरेंस पाए जाने की वजह से उनका जो यूटिलिटी है या उनका जो उपयोग है वो अलग-अलग तरह का होता है। स्पेसिफिक रिएक्शंस या कंडीशन में किसी स्पेसिफिक सॉल्वेंट का इम्पोर्टेंस अधिक होता है। तो किस कंडीशन में या किस अभिक्रिया के लिए कौन सा सॉल्वेंट अधिक उपयुक्त होगा, उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि solvents जो स्पेसिफिक सॉल्वेंट है उसकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। तो हम कुछ सॉल्वेंट का स्पेसिफिक स्टडीज़ भी करेंगे। उससे पहले हम solvents की जनरल प्रॉपर्टीज़, फिजिकल और केमिकल, उनका अध्ययन करेंगे। तो पहले हम अध्ययन करते हैं physical properties of solvents. Physical properties का अध्ययन हम इस टेबल के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। जो मुख्य रूप से हम solvents का यहाँ इस चैप्टर के अंतर्गत अध्ययन करेंगे उनमें नॉन एक्वस सॉल्वेंट में है अमोनिया और सल्फर डाइऑक्साइड। क्योंकि वाटर यूनिवर्सल सॉल्वेंट है इसलिए हम इन दोनों नॉन एक्वस सॉल्वेंट का कंपैरेटिव स्टडी कर रहे हैं H2O के साथ। मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट, गलनांक और क्वथनांक। गलनांक और क्वथनांक किसी सॉल्वेंट के लिए या किसी भी मटेरियल के लिए स्पेसिफिक होता है और उससे हमें उसकी एक रेंज का पता चलता है। जैसे यहाँ पर अगर हम देखें तो H2O के लिए जो गलनांक है वो 0.00 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि अमोनिया के लिए minus seventy seven point eight zero और SO2 के लिए minus seventy five point four six है।
इसका मीन ये हुआ कि जो वाटर है वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से कम ताप पर हमें सॉलिड फॉर्म में मिलेगा। Ammonia minus seventy seven point eight zero degree centigrade से कम ताप पर सॉलिड फॉर्म में मिलेगा, जबकि S O two minus seventy five point four six degree centigrade temperature पर सॉलिड फॉर्म में मिलेगा। बॉइलिंग पॉइंट जब हम देखते हैं तो वाटर मॉलिक्यूल के लिए वाटर सॉल्वेंट जो एक्वा सॉल्वेंट है उसके लिए बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। अमोनिया के लिए है minus thirty three point four zero degree centigrade और सल्फर डाइऑक्साइड के लिए है minus ten point zero two degree centigrade. तो ये जो बॉइलिंग पॉइंट है उस बॉइलिंग पॉइंट से अगर टेम्परेचर ऊपर जाएगा तो उससे जो रिलेटेड कंपाउंड है या सॉल्वेंट है वो सॉलिड सॉरी गैसियस फॉर्म में चला जाएगा। क्योंकि हम इनका उपयोग सॉल्वेंट के रूप में करना चाहते हैं तो हमारा जो रिक्वायरमेंट है वो इन मटेरियल का लिक्विड फेज है। लिक्विड फेज में या द्रव अवस्था में होने पर हम इनका विलायक के रूप में उपयोग कर सकते हैं और उस अवस्था में इनके अंदर होने वाली जो रासायनिक अभिक्रियाएं हैं वो आसानी से और तीव्रता से संपन्न होगा। तो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट से हमें एक रेंज का पता चलता है कि कितनी रेंज तक ये पदार्थ द्रव अवस्था में रह सकता है, उसे हम द्रव ताप क्षेत्र कह रहे हैं। जैसे यहाँ पर H2O के लिए अगर हम बात करते हैं तो ये द्रव ताप क्षेत्र है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से 100 डिग्री सेंटीग्रेड। इसका मीन ये हुआ कि जो वाटर सॉल्वेंट है, एक्वा सॉल्वेंट है, वो जीरो से 100 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में द्रव अवस्था में रहेगा। तो अगर हमें किसी रिएक्शन को करवाना है 10 डिग्री सेंटीग्रेड पर या 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो उस कंडीशन में हम वाटर को सॉल्वेंट के रूप में इस टेम्परेचर रेंज के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं, क्योंकि उस अवस्था में जो एक्वा सॉल्वेंट है, वाटर सॉल्वेंट है, ये लिक्विड फॉर्म में है।
जब हम अमोनिया के लिए मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अमोनिया है ये minus seventy seven point eight zero से minus thirty three point four zero degree centigrade temperature range में ही लिक्विड फॉर्म में रह पाएगा। तो अगर हम सामान्य ताप और दाब की बात करेंगे, रूम टेम्परेचर की बात करेंगे, उस कंडीशन में अमोनिया हमें लिक्विड फॉर्म में नहीं मिल पा रहा है। अतः सामान्य ताप की अवस्था में जो हमारा एनवायरमेंटल कंडीशन है उस कंडीशन में हम प्योर अमोनिया को या अमोनिया लिक्विड को सॉल्वेंट के रूप में यूज नहीं कर सकते। लेकिन अगर किसी कंपाउंड की रिएक्शन को या किसी कंपाउंड के बिहेवियर को हमें minus seventy seven degree centigrade के आसपास स्टडी करना हो, माइनस एट्टी डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टडी करना हो, तो उस कंडीशन में जो अमोनिया है ये उसके लिए एक उपयुक्त सॉल्वेंट होगा। इसी प्रकार अगर इस टेम्परेचर रेंज के बीच में किसी कंपाउंड की रिएक्शन या उसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में हमें स्टडी करना है तो उसके लिए फिर SO2 solvent उपयुक्त होगा। तो इस प्रकार जो विलायक है उन विलायक के गलनांक और क्वथनांक से उनके द्रव ताप क्षेत्र के बारे में हमें जानकारी मिलती है, जिसके आधार पर हम उनके जो केमिकल प्रोसेस है या केमिकल रिएक्शंस है उनका अध्ययन आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट जनरल फिजिकल प्रॉपर्टी है डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट, डाई इलेक्ट्रिक स्थिरांक। ये डाई इलेक्ट्रिक स्थिरांक एक कांस्टेंट वैल्यू है जो मीडियम या विलायक की नेचर के ऊपर डिपेंड करता है। ये स्थिरांक आयनों के मध्य जो मीडियम है उस मीडियम की स्ट्रेंथ को रिप्रेजेंट कर रहा है कि वो उन आयनों के मध्य आकर्षण बल को कितना कम करता है। जब किसी विलायक में हम आयनिक मटेरियल को डिजोल्व करते हैं तो हम ये मानते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव आयन आयनाइज होकर दूर होने लगते हैं। तो जिस सॉल्वेंट का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट जितना अधिक होगा वो सॉल्वेंट उसमें घुलने वाले आयनिक पदार्थ के आयनों को उतनी अधिक तेजी से या उतना अधिक उनको दूर करेगा।
तो इस प्रकार जिस मटेरियल के लिए डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट अधिक होगा, वो उसमें घुलने वाले पदार्थों के आयनों के मध्य पाए जाने वाले आकर्षण बल में उतनी ही अधिक कमी ला देगा। तो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के अकॉर्डिंग हम ये स्टडी कर सकते हैं कि कौन सा मटेरियल ध्रुवीय पदार्थों को या आयनिक पदार्थों को अधिक मात्रा में आयनाइज कर सकता है, आयनाइज करके उनको डिजोल्व कर सकता है। यहाँ हम देख रहे हैं कि जो वाटर मॉलिक्यूल है या वाटर सॉल्वेंट है, उसके लिए डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट सबसे अधिक होता है। तो इसके अकॉर्डिंग हम कहते हैं कि जो पानी है, वाटर है, ये सर्वोत्तम विलायक के रूप में बिहेव करता है, क्योंकि इसका डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट इतना अधिक है, इस कारण ये आयनिक यौगिकों को बड़ी आसानी से डिजोल्व कर लेता है। उन आयनों के, आयनिक यौगिक के जो आयंस हैं उनके मध्य के आकर्षण बल को ये बड़ी तीव्रता से कम कर देता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है विस्कोसिटी या डेंसिटी। विस्कोसिटी और डेंसिटी का यूज हम जब प्रेसिपिटेशन रिएक्शंस या अवक्षेपण अभिक्रियाएं करते हैं या अभिक्रियाओं के बाद जब हम सॉल्वेंट से प्रोडक्ट या साइड प्रोडक्ट को प्राप्त करते हैं, उस कंडीशन में मटेरियल की विस्कोसिटी और उनकी जो डेंसिटी है उसका इम्पोर्टेंस होता है। कोई भी द्रव्य जितना अधिक गाढ़ा होगा उसकी विस्कोसिटी उतनी अधिक होगी, और यदि हम उस गाढ़े विलायक के अंदर प्रेसिपिटेशन रिएक्शन करवाते हैं और वहाँ से जो प्रोडक्ट है जिसका पीपीटी बना है उसको अगर हम पृथक करना चाहेंगे तो वहाँ पर हमें काफ़ी अधिक एफर्ट्स करने पड़ेंगे, वहाँ कठिनाई उत्पन्न होगी। तो उस कंडीशन में हमें कम श्यानता वाले जो विलायक है उसका उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है डाइपोल मोमेंट, द्विध्रुव आघूर्ण। द्विध्रुव आघूर्ण के द्वारा विलायक की ध्रुवीय प्रवृत्ति को रिप्रेजेंट किया जाता है। द्विध्रुव आघूर्ण किसी पदार्थ के दो ध्रुवों के मध्य की जो दूरी है उस दूरी की मात्रा डी और ध्रुव के ऊपर जो आवेश की मात्रा है उस आवेश के गुणनफल के बराबर होता है, जिसे हम म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं या डी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इसे हम कहते हैं कि ये म्यू या D is equal to E आवेश की मात्रा गुणा एल, दो जो पोल बने हैं उनके बीच का डिस्टेंस। ध्रुव द्विध्रुव आघूर्ण के आधार पर हम विलायक की जो प्रॉपर्टी है उसका यूज़ इस प्रकार से कर सकते हैं कि एक कंसेप्ट होता है लाइक डिजोल्व लाइक, समान समान को घोलता है। तो अगर हम किसी ध्रुवीय पदार्थ को किसी विलायक में घोलने का प्रयास करते हैं तो हम ये देखेंगे कि जिस विलायक का डाई इलेक्ट्रिक सॉरी डायपोल मोमेंट जितना अधिक है, उसका द्विध्रुव आघूर्ण जितना अधिक है, उसमें वो उतना ही अधिक आसानी से घुलेगा। तो अधिक द्विध्रुव आघूर्ण वाले विलायक का ही उपयोग हमें ध्रुवीय पदार्थों को घोलने के लिए करना चाहिए। इसके अलावा प्रोटॉन एफिनिटी के आधार पर भी solvents की उपयोगिता होती है। कुछ रिएक्शंस में सॉल्वेंट एसिड या बेस के रूप में बिहेव करते हैं, तो सॉल्वेंट का वो एसिडिक या बेसिक जो नेचर है वो ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि उस सॉल्वेंट का प्रोटॉन के प्रति एफिनिटी कैसा है, क्योंकि उस एफिनिटी के अकॉर्डिंग ही उसमें घुलने वाला जो पदार्थ है वो अपना बिहेवियर डिसाइड करता है। इसके अलावा कंडक्टेंस या चालकता, चालकता के द्वारा जब हम किसी विलायक के कंडक्टेंस को मेज़र करते हैं तो उसके द्वारा हमें ये पता चलता है कि उस सॉल्वेंट में ऑटो आयनाइजेशन का प्रोसेस कितना अधिक है, उसके आयनाइज होने की नेचर किस प्रकार की है। वो जितना अधिक आयनाइज होगा उसमें आयंस की मात्रा उतनी अधिक होगी और उसकी कंडक्टिविटी का मान भी उतना ही अधिक होगा। अधिक आयनाइज होने वाले विलायक में जो अम्ल क्षार अभिक्रियाएं हैं वो बड़ी आसानी से होती हैं, तो उन अभिक्रियाओं के लिए हम ऐसे विलायक का चयन करते हैं जिसके लिए कंडक्टेंस का मान उच्च होता है।
तो ये हमने solvents की जनरल फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में अध्ययन किया। फिर हम बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ की। केमिकल प्रॉपर्टीज़ में जो solvents हैं वो सॉल्वेंट खुद केमिकल प्रोसेस में भाग लेते हैं और उनकी एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है या स्पेसिफिक नेचर होता है, जिसकी वजह से वो सॉल्वेंट अपने अंदर होने वाले जो रासायनिक अभिक्रियाएं हैं और उन अभिक्रियाओं से जो बनने वाले प्रोडक्ट हैं उनकी नेचर को भी परिवर्तित कर सकते हैं। इसलिए सॉल्वेंट का यूज़ करने से पहले उस सॉल्वेंट की केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में भी पता होना ज़रूरी है। यहाँ हम कुछ रिएक्शंस का एग्जांपल ले रहे हैं जो solvents के द्वारा रिप्रेजेंट की जाती है या सॉल्वेंट प्रदर्शित करते हैं। जैसे अम्ल क्षार अभिक्रियाएं। तो अम्ल क्षार अभिक्रियाएं सॉल्वेंट में किस प्रकार से होती है, ये हमने इससे जो पहले वाला चैप्टर था उसमें बहुत विस्तार से पढ़ा था। सरू जो सबसे पहला जो कंसेप्ट है आरेनियस कंसेप्ट, वो यही कहता है कि जब जलीय विलायक में हम किसी पदार्थ को डिजोल्व करते करते हैं तो वो आयनाइज होकर अगर एस प्लस आयन देता है तो वो अम्ल कहलाएगा और ओ एच माइनस आयन देगा तो वो क्षार कहलाएगा। तो इस प्रकार विलायक के आयनाइज होने की जो टेंडेंसी है या अम्ल और क्षार की जो प्रॉपर्टी है उसके अकॉर्डिंग उसमें डिजोल्व होने वाले जो पदार्थ हैं उनकी एसिडिटी और बेसिसिटी, उनकी अम्लता और क्षारकता को भी उसी आधार पर एक्सप्लेन किया जाता है। जब हम अम्ल क्षार के बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ पर सॉल्वेंट का जो नेचर है वो भी ये डिफाइन करता है, ये सॉरी डिटरमाइन करता है कि उसमें घुलने वाला जो पदार्थ है उसका बिहेवियर कैसा होगा, एसिडिक होगा या बेसिक होगा। इसी आधार पर हमने विलायकों को वहाँ पर मुख्य रूप से दो कैटेगरी में डिवाइड किया था, सम आयनन विलायक लेवलिंग solvents और विषम आयनन विलायक या डिफरेंशिएटिंग solvents. सम आयनन विलायक ऐसे विलायक जो अपने अंदर घुलने वाले पदार्थों को लगभग समान सामर्थ्य में या समान मात्रा में आयनाइज करते हैं, तो उनमें घुलने वाले जो अम्ल या क्षारक होंगे उनकी जो स्ट्रेंथ है वो लगभग हमें सेम प्रतीत होती है।
जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो है सोल्वेशन या सॉल्वेट फॉर्मेशन, विलायक संकर का निर्माण। जब हम विलायकों के अंदर किसी पदार्थ को डिसॉल्व करते हैं तो विलायक के अणु उस घुलने वाले पदार्थ के साथ इंटरेक्शन करते हैं और उसके साथ ही जुड़ जाते हैं। जैसे घुलने वाला पदार्थ यदि आयनाइज होकर पॉजिटिव और नेगेटिव आयन देता है तो विलायक के अणु उस पॉजिटिव और नेगेटिव आयन के चारों तरफ एक आवरण बना लेते हैं, उसे हम कहते हैं सॉल्वेशन, विलायकन हो जाना। तो इस प्रकार उस प्रॉपर्टी के द्वारा विलायकन जो प्रवृत्ति है उसके द्वारा वो सॉल्वेंट उसमें घुलने वाले पदार्थ को चारों तरफ से कवरिंग कर लेता है, उसे एक तरह से प्रोटेक्शन देता है, जो उस आयन के आगे की अभिक्रियाओं में भाग लेने की जो प्रवृत्ति है उसको प्रभावित कर सकता है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है सोल्वोलिसिस या सोल्वोलिटिक रिएक्शंस, विलायक अपघटन या विलायक अपघटनीय अभिक्रियाएं। विलायक जब किसी विलेय पदार्थ के साथ इंटरेक्शन में आता है तो वो कई बार डिकम्पोज हो जाता है या विघटित हो जाता है, टूट जाता है। जब विलायक के अणु विघटन की अभिक्रिया में या टूट विभक्त होने की प्रक्रिया में भाग लेते हैं तो उसे हम बोलते हैं विलायक अपघटन या विलायक अपघटनी प्रक्रिया, सोल्वोलिसिस। इस प्रकार की अभिक्रियाओं में विलायक के अपघटन से हमें धनायन या ऋणायन की सांद्रता बढ़ जाती है, जैसा कि हमने अम्ल क्षार को परिभाषित करते समय सॉल्वेंट जो डेफिनेशन है या सॉल्वेंट कंसेप्ट है उसके अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किया था। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है मेटाथेटिकल रिएक्शंस या विनिमय अभिक्रियाएं या अवक्षेपण अभिक्रियाएं। जब हम सॉल्वेंट के अंदर कोई रिएक्शन करवाते हैं तो उन रिएक्शन में एक, एक मुख्य रिएक्शन होती है प्रेसिपिटेट बनने की अभिक्रिया या अवक्षेप बनने की अभिक्रिया। तो अवक्षेप बनने की जो अभिक्रिया है उस अभिक्रिया में हम किसी उपयुक्त विलायक का उपयोग करने पर उस अवक्षेपित हुए पदार्थ को बड़ी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं।
सामान्य रूप से जैसे हम कुछ अकार्बनिक यौगिकों के जब प्रेसिपिटेशन करते हैं तो वहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड एक अच्छा विलायक के रूप में कार्य किया करता है। इसके अलावा विलायक रिडोक्स अभिक्रियाओं में भी भाग लेते हैं। ये रिडोक्स अभिक्रियाएं क्या हैं, तो वो हमने इसे पहले अध्ययन किया कि जहाँ पर रिडक्शन और ऑक्सीडेशन अभिक्रियाएं एक साथ संपन्न होती हैं तब हम कहेंगे वहाँ पर होने वाली रिएक्शन है वो रिडोक्स रिएक्शन है। रिडोक्स रिएक्शन में ऑक्सीकरण अपचयन का जो चैप्टर हमने पढ़ा था वहाँ पर हमने अध्ययन किया था जल के स्थायित्व क्षेत्र का, कि जल के अंदर भी जो एक्वस सॉल्वेंट है अपना उसके अंदर भी रिडोक्स प्रोसेस होते हैं और जो दूसरे सॉल्वेंट है उनके अंदर भी रिडोक्स प्रोसेस होते हैं, लेकिन उनका एक रेंज होता है कि एक पर्टिकुलर पीएच पर उनका एक निश्चित अपचयन विभव होता है। उस विभव के रेंज में कुछ मटेरियल वहाँ पर स्टेबल रहते हैं, जिसके अकॉर्डिंग हमने बताया था कि वहाँ उसे हम उस विलायक के लिए स्थायित्व क्षेत्र कहते हैं। अगर विभव का मान उस स्थायित्व क्षेत्र से भिन्न हो जाता है तो <clears throat> वो घुलने वाला पदार्थ उस विलायक के अंदर ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रियाओं में भाग लेता है। सामान्यतः जल रिडोक्स अभिक्रियाओं के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है। सामान्य रूप से ऑक्सीकरण अभिक्रियाएं जल में बड़ी आसानी से संपन्न करवाई जा सकती है, लेकिन जो अमोनिया है वो इसके जस्ट प्रवृत्ति रखता है, अपोजिट प्रवृत्ति रखता है। उसको हम अपचयन अभिक्रियाओं के लिए मुख्य रूप से प्रयुक्त करते हैं और लिक्विड सल्फर डाइऑक्साइड को हम मुख्य रूप से रिडोक्स अभिक्रियाओं के प्रति उदासीन मानते हैं और उन कंडीशन में उसका काफ़ी अधिक यूज किया जाता है। इस प्रकार आज हमने अध्ययन की विलायक की केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़, जिनके आधार पर हम किसी पर्टिकुलर कंडीशन या पर्टिकुलर रिएक्शन के दौरान किस विलायक का प्रयोग करें, ये समझने में हमें सहायता मिलती है। Okay, thank you.